बिन सतसंग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। आवत हैं सर अत कठिनाई, राम कृपा बिन आए न आई। बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरितमानस में कहते हैं, बिना सत्संग के विवेक नहीं होता, किंतु सत्संग की प्राप्ति बिना गोविंद कृपा के नहीं होती। तपबल रचे प्रपंच विधाता, तपबल वेश सकल जग त्राता। तपबल रुद्र करे संहारा, तपबल शेष दरई मई भारा। तपस्या करने के विचार से देवर्षि नारद बद्रिका आश्रम में आए, क्योंकि ज्ञान वैराग्य एकदम मूर्छित पड़े हैं और भक्ति मैया उनसे निवेदन कर रही है कि मेरे जो बच्चे हैं ज्ञान वैराग, वो अचेत अवस्था में, उनको खड़ा करिए, उनको जगाइए। तो नारद जी उनको जगाने के लिए ज्ञान वैराग्य को क्या-क्या उपाय कर रहे हैं, भगवत प्रेमियों आप इस एपिसोड में पूरा सुन पाएंगे। यह एपिसोड लगभग 20 मिनट का है और इससे अगले जो एपिसोड में आप धुंधकारी की कथा सुन पाएंगे। अगर आपने धुंधकारी की कथा सुननी है तो आप ज़रूर हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको अगला नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। राधे राधे, जय श्री राधे। हम कथा प्रारंभ करने से पहले चरण वंदना करते हैं, भगवान की स्तुति करते हैं और उसके बाद हम कथा प्रारंभ करते हैं। राधे राधे, जय श्री राधे। जय जय श्री राधा रमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। वृंदावन सो बन नहीं, नंद गाम सो गाम, बंसी बट सो बट नहीं, कृष्ण नाम सो नाम। राधा मेरी स्वामिनी, मैं राधे को दास, जन्म जन्म मोह दीजिए वृंदावन सो वास। प्रेम सरोवर प्रेम को भरो रहो दिन रेन, जहाँ श्री राधे पग धरे श्याम धरो दो नैन। वृंदावन के वृक्ष को मरम न जाने कोई, डाल डाल और पात पात श्री राधे राधे हो। मेरी भवादा हरो राधा नागर सोय, जातन की छाई परे श्याम हरित मन होय। सचदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि वे तापत्र विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। यम प्रभजंत मनपेतमपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तर्वो विनेदुस तम सर्वभूत हृदय मुन्मानतोऽस्मि। अहो वकियं स्तन कालकूटं जिज्ञांसयापायदप साध्वी लेवे गतिं दातृचितां ततो अयं कं वा दयालु शरणं व्रजेम। जब ज्ञान वैराग गीता पाठ है मुहर मुहर काफ़ी उनको गीता पाठ सुनाया, लेकिन वो खड़े नहीं हुए। तो देवर्षि नारद जी ने भक्ति मैया को समझाया, आप गोविंद के चरण कमलों का ध्यान करो, दुख अपने आप भाग जाएगा। फिर आप तो इनकी प्राण वल्लभा हो, प्रियतमा हो, आप जहाँ और जब बुलावे प्रभु वहीं दौड़े दौड़े चले आएंगे। चाहे वह कैसा भी घर हो, कितना भी पतित घर हो, जहाँ जहाँ भक्ति महारानी वहाँ वहाँ भगवान रहते हैं। चाहे वह ब्याध का घर हो, बहेलिया का घर हो, रैदास का घर हो, मीराबाई का घर हो, किसी का भी हो, गजेंद्र का हृदय हो, वानर भालू का हृदय हो, भक्ति जहाँ है वहाँ भगवान आए बिना नहीं रह पाते। प्रियतम प्रभु अपनी प्राण वल्लभा के पीछे लगे रहते हैं। इस प्रकार भक्ति की बड़ी महिमा नारद जी ने गाई। अब नारद जी ज्ञान और वैराग्य को स्वस्थ करने का प्रयास करने लगे। ज्ञान और वैराग्य के पास आकर देवर जी, देवर्षि नारद जी ने बड़े बड़े दिव्य वेद मंत्रों की माध्यम से वेद पाठ पढ़ाया, सुनाया। चारों वेद सनई सनई सुना दिए, पर लाभ नहीं हुआ। उपनिषदों का पाठ किया, फिर भी लाभ नहीं हुआ। सबका सार भगवत गीता भी सुना दिया, वह भी एक बार नहीं, गीता पाठ ही मोहर मोहर अनेकों बार भगवत गीता का भी पाठ सुनाया। थोड़ी सी चेतना तो आई, परंतु फिर गिर गए। अब नारद जी को चिंता होने लगी। ज्ञान प्रबोध्यताम शीघ्रम रे वैराग्य प्रबोध्यताम। ज्ञान खड़े हो जाओ, वैराग्य सावधान हो। बहुत प्रयत्न करने पर जब कोई लाभ नहीं दिखा तो नारद जी को चिंता हो उठी कि अब क्या करूं, मेरे तो औषधालय में जितनी चूरन चटनी थी वह सब चटा दी, इन दोनों को तो इन दोनों को स्वास्थ्य स्वस्थ होने में कोई फर्क ही नहीं पड़ा। अब कौन सी दवाई इनको खिलाई जाए। उसी समय आकाशवाणी हुई, उद्यम सफलेस्तुम भविष्यति न संशय। हे नारद जी, आप उद्यम करो, उद्यम करो।
देवर्षि, तुम्हारा उद्योग सफल होगा, इसमें कोई संदेह नहीं। इसके लिए तुम सत्कर्म करो और यह सत्कर्म तुम्हें साधु पुरुष बताएंगे। आकाशवाणी को सुन देवर्षि नारद विचार करने लगे, आकाशवाणी ने भी मुझे गुप्त रूप से वर्णन किया है, वह कौन सा साधन है जिसके करने से ज्ञान वैराग्य की मूर्छा दूर हो जाए। देवर्षि नारद ने ज्ञान वैराग्य को वहीं छोड़ और तीर्थों में जाकर संत महात्माओं को से पता करने लगे, चल पड़े। संत महात्माओं ने नारद जी को आते हुए देखा तो अपनी अवज्ञा के कारण डर से मौन धारण कर लिया। कई संतों और आश्रम छोड़कर भाग खड़े हुए। जब कोई किसी का एक निर्णय पर नहीं पहुंचा तो देवर्षि नारद ने तपस्या करने का विचार किया, क्योंकि तपबल रचे प्रपंच विधाता, तपबल विश्व सकल जग त्राता, तपबल रुद्र करे संहारा, तपबल शेष धरई मही भारा। तपस्या करने के विचार से देवर्षि नारद बद्रिका आश्रम आए। वहां उन्होंने सनकादिक आदि मनुष्यों को देखा तो उनके चरणों में प्रणाम किया और उनसे कहा, मुनीश्वर, आप दिखाई तो पाँच वर्ष के लगते हो, परंतु आप पूर्वजों के भी पूर्वज निरं-, निरंतर हरि शरणम हरि शरणम इसका जप करते रहते हैं, जिससे वृद्धावस्था आपको बाधित नहीं करती। जिन आपके भूभंग मात्र से भगवान श्री हरि के द्वारपाल जय और विजय वैकुंठ से पृथ्वी में गिर पड़े और आपकी ही कृपा से उन्होंने पुनः वैकुंठ को प्राप्त कर लिया। हे मुनीश्वरों, आकाशवाणी ने जिस साधन के विषय में कहा है वह कौन सा साधन है बताइए। सनकादि मुनीश्वरों ने कहा, देवर्षि प्रसन्न हो जाओ, क्योंकि वह साधन बहुत सरल और पहले से ही विद्यमान है। सत्कर्म सूचको नूनम ज्ञान यज्ञ स्मृतो बुधै श्रीमद् भागवतालाप सगुत सतु गीत सुखादवि। सत्कर्म सूचको नूनम ज्ञान यज्ञ स्मृतै सत्कर्म सूचको नूनम ज्ञान यज्ञ स्मृतो बुधै श्रीमद् भागवतालाप सतु गीत सुखादवि। वह है श्रीमद् भागवत की कथा, कथा जिसका गान सनकादि मुनीश्वर करते हैं। इस श्रीमद् भागवत के द्वारा भक्ति, ज्ञान, वैराग्य तीनों को महान बल मिलेगा और ज्ञान वैराग्य दोनों का कष्ट दूर हो जाएगा। देवर्षि नारद ने कहा, मुनीश्वर, जब वेद वेदांत की ओर गीता पाठ से ज्ञान वैराग्य की मूर्छा दूर नहीं हुई तो वह श्रीमद् भागवत से कैसे हो जाएंगे, जागेंगे, क्योंकि भागवत के प्रत्येक श्लोक और पद में वेदों का अर्थ है, निहित है। सनकादि मनुष्य ने कहा, देवर्षि, जैसे वृक्ष में जड़ से लेकर शिखा पर्यंत रस विद्यमान है, परंतु जो स्वाद फल से प्राप्त होता है वह स्वाद लता शिखा से नहीं प्राप्त हो सकता। दूध में घी विद्यमान है, परंतु घी से जो पकवान बनाए जा सकते हैं वह दूध से नहीं बनाए जा सकते हैं। घी से द्वारा दी गई आहुति देंगे तो अग्नि और ज्वाला प्रज्वलित होगी और दूध से देंगे तो अग्नि शांत हो जाएगी। इसी प्रकार गन्ने के प्रत्येक पर्व में शर्करा विद्यमान है, परंतु यदि खीर बनानी है तो गन्ने का पर्व डालने से उसमें मिठास नहीं आएगी, मिठास तो शर्करा डालने से ही आएगी। ठीक इसी भांति हे नारद, कार्य भागवत जी से सिद्ध हो सकता है, वह वेदों से नहीं। नारद जी बोले, भाग्योदयेन बहु जन्म समर्जितेन सत्संग चालभते पुरुषो यदा वै। अज्ञानेत कृत मोह मदांधकार नाशम विदाहि तदोदयते विवेक। इसी जन्म के भाग से नहीं, अब तो जन्म जन्मांतरों के जब पुण्य भाग्योदय होते हैं तब जीव को सत्संग लाभ प्राप्त होता है। आप जैसे संतों के दर्शन और संग मिलता है और उससे विवेक जागता है। जब विवेक का सूर्य उदय होता है तो अज्ञान का सारा अंधकार नष्ट हो जाता है। इसी बात को हमारे बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बिने सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। आवत ए सर अत कठिनाई, राम कृपा बिन आए न पाई। बिना सत्संग के विवेक नहीं होता, किंतु सत्संग की प्राप्ति बिना गोविंद कृपा के नहीं होती। नारद जी कहने लगे, भैया अब तो मैं आपके श्री मुख से भागवत कथा का रसपान करूंगा। सनत का सनत कुमारों ने नारद जी से कहा, देखो कथा हम लोग हरिद्वार में गंगा के तट पर आनंद नाम के वन में करेंगे। शरण नारद वक्ष्यामो विनम्राय विवेकिने, गंगा द्वार समीपे तु तटमानंद नामकम। विचार करिए भक्तों, नारद जी की भेंट सनकादि से बद्रीनाथ में हुई, किंतु भागवत कथा करने के लिए हरिद्वार को चुना। ऐसा क्यों? सनत कुमार कहते हैं हरिद्वार मध्य में है, बीच में है, यहाँ कथा होगी तो ऊपर पर्वतों से संत महात्मा कथा श्रवण के लिए आ जाएंगे और नीचे जो मनुष्य रहते हैं वे कथा श्रवण के लिए थोड़ा ऊपर आ जाएंगे। देखते देखते वहाँ भृगु, वशिष्ठ, च्यवन, गौतम, हजारों हजारों महात्मा एकत्रित हो गए। ज्ञान और वैराग्य भी अपनी माता भक्ति देवी के साथ पधारे। कथा प्रारंभ हुई। सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा, यस्या श्रवण मात्रेण हरिश्चित्तम समाश्रयेत। सदा श्रीमद् भागवत कथा का श्रवण पान करो, इसके श्रवण मात्र से नारायण हरि आपके हृदय में आकर कैद हो जाएंगे। बंधुओं, हृदय में विराजित और कैद दोनों में अंतर है। राजा बलि ने अपने महल के दरवाजे पर गोविंद को कैद कर लिया था। कथा श्रवण करते करते ज्ञान वैराग्य दोनों युवा हो गए। भक्ति सुतौ तौ तरुणौ गृहीत्वा प्रेमैक रूपा सहसा विरासीत। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, नाथे ते नामानि मोहोर्वदंती। भक्ति महारानी अपने पुत्र और ज्ञान के साथ सबके बीच में प्रकट होकर ताता थैया करके नाच उठी और झूम झूम कर नाम संकीर्तन गा उठी। समस्त श्रोता समुदाय भक्ति मैया के साथ भगवत नाम संकीर्तन में लीन हो गए। कीर्तन करेंगे, आप थोड़ा सा मेरे साथ दौड़ाएंगे। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। एक मात स्वामी सखा हमारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। बंदी गृह के तुम अवतारी, कहीं जन्मे कहीं पले मुरारी। किसी के जाए किसी के काए, हे अद्भुत हर बात तिहारी। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। गोकुल में चमके मथुरा के तारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
अधर पर बंसी हृदय में राधे, बट गए दोनों में आधे आधे। हे राधा नागर, हे भक्त वत्सल, सदैव भक्तों के काम साधे। वहीं गए वहीं गए वहीं गए जहाँ गए पुकारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। गीता में उपदेश सुनाया, धर्म युद्ध को धर्म बताया। कर्म तु कर मत रख फल की इच्छा, यह संदेश तुम्ही से पाया। अमर है गीता के बोल सारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। तुमेव माता च पिता तुमेव, तुमेव बंधो सखा तुमेव, तुमेव विद्या द्रोणं तुमेव, तुमेव सर्वं देव देव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। नारद जी ने प्रश्न किया, भगवान कथा से पुण्यात्मा तर ही जाते हैं, किंतु क्या कोई पापी भी इस कथा को श्रवण करके मुक्ति पा सकता है? तब सनकादि मुनि बोले, नारद जी ध्यानपूर्वक सुनो। ये मानवा पाप कृतस्तु सर्वदा सदा दुराचारिता विमार्गा क्रोधादग्नि दग्धा कुटलालश्च कामन सप्ताह यज्ञेन कलौ पुनन्ति ते। क्या कह रहे हैं नारद जी से सनत कुमार? नारद जी बोले, वाह महाराज, गजब कर दिया आपने। जीते जी की बात छोड़ दो, मरने के बाद भी सुनकर तर जाए, ऐसा कभी आज तक संभव हुआ? कोई प्रमाण है क्या? सनकादियों ने कहा, हाँ नारद जी, जो मनुष्य सदैव पाप कर्म में लिप्त रहते हैं, दुराचारी हैं, कुटिल हैं, कामी हैं, ऐसे जीव भी यदि एक बार भागवत सप्ताह को श्रवण कर लेते हैं तो उनकी मुक्ति हो जाती है। <clears throat> Tungabhadra तटे पूर्वं भूतपतन मत तमं यत्र वर्णा स्वधर्मेण सत्य सत्कर्म तत्परा।
हे नारद जी, तुंगभद्रा नदी के तट पर उत्तम नाम का नगर था। वहाँ एक आत्मदेव नाम के ब्राह्मण रहते थे। उनकी पत्नी का नाम धुंधली था। ईश्वर का दिया हुआ सब कुछ था ब्राह्मण देव के पास, किंतु संतान एक भी नहीं हुई। विवाह के पश्चात ना ही इनके घर गाय ने बछड़े को जन्म दिया। आपको तो पता है बंधु माताओं, जब हमारे जीवन में दुख होता है तो हमारे दुख ही में दुखी होने के लिए कोई नहीं था आता है और सब हमारा मजाक उड़ाते हैं। धुंधली के घर पर आस पड़ोस की मैया आ जाती हैं, अरे धुंधली बहन, मेरे घर कल सत्यनारायण की कथा होगी, क्या थोड़ा सा गाय का दूध मिलेगा? धुंधली कहती, बहन मेरे गाय ने आज तक बछड़े को जन्म नहीं दिया, दूध कहाँ से होगा? तब दूसरी वाली अंदर आती है और कहती है, बहन मेरे घर बटुक ब्राह्मण जिमाए जाएंगे। अरे मैं तो भूल ही गई, तुम्हारे कोई संतान नहीं है। अरे बहन गलती हो गई, माफ़ कर दो, ऐसा बोलकर चली जाती हैं। भगवत प्रेमियों, अब इससे अगले की अगली कथा, आगे की कथा हम अगले एपिसोड में सुनाएंगे, जो धुंधकारी की कथा है, बड़ी रोचक कथा है। आप हमारे साथ बने रहें। अगर, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। हम आपको ऐसी अच्छी अच्छी कथा, श्रीमद् भागवत से संबंधित कथा, श्रीमद् भागवत कथा से संबंधित कथा आपको सुनाते रहेंगे। अभी तक अगर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।